Hello Friends, Welcome to my channel Oce餘 Kitchen आज मैं बनाने जा रहे हूं बहुती हल्दी एंद टिस्टी साबुदानी की खिचरी साबुदानी की खिचरी बनाना बहुती असान है और आज मैं बहुत जटपत बना रहे हूं साबुदानीकी खिचरी तो इसके लिए मैंने 50 ग्राम काजू लिया है, 100 ग्राम स्मूफली लिया है और इसको मैंने अच्छे से रोस्ट कर लिया है साबुदाना यहाँ पर मैंने 250 ग्राम लिया है जिसको की मैंने अच्छे से वाश करके, 4-5 पानी वाश करकी और इसको मैंने 6-7 गंटे तक सोप करके रख लिया था आप भी इसी तरह से साबुदाने को अच्छे से वाश करके सोप करके रख लें अगर एक कप आपने साबुदाना लिया है तो एक कप पानी डाल कर और सोप करके इसको रख दें इसका फिर पानी नहीं निकालना है, छे से साथ गंटे में यह अच्छे से खुल जाती है, दो यहाँ पे मैंने बॉल्ल पोटेटो लिये हैं, वन टी स्पून जीरा लिया है, दो ग्रीन चिली और दो रेड चिली लिया है, तू टेबल स्पून मैंने घी लिया है, एक इंच अ सबसे पहले यह जो मैंने काजू और मुफली को रोस्ट कर लिया था, इसको ग्राइंट कर लेंगे, और साबुदाने में मिक्स कर देंगे, और साबुदाने में इसी टाइम पे जो अद्रक है, उसको भी मिक्स कर देंगे, और जो सॉल्ट है, उसको भी इसमें अभी मिक्स क करके रख लेंगे इससे हमारी टाइम सेव होगी और सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे कढ़ाई में घी डालेंगे जो गैस का फ्लेम है वो हाई होना चाहिए अब इसमें जीरा एड करेंगे ग्रीन चीलिस एड करेंगे और रेड चीलिस चीलिस आप अपने हिसाब से डाल सकत सौल्ट प् canım से कम जाधा कर सकतें इसमें करी लिस रड़ेंगे और इसमें मुफली डालेंगे अगर आपक्डर मुफली डालरेंगे तो इसको अच्छे से फ्राइक कर ले और अगर आपने रोस्ट करकिना रखा है तो उसको जाधा फ्राइद करनी की ज़िरूरत नहीं है। और अगर आप इस तरह से पोटेटोस नहीं डालना चाहते हैं, तो आप पोटेटोस को अलग से फ्राइ करके भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे पोटेटोस को फ्राइ नहीं किया है, पोटेटोस आड़ करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और दो मिनट के लिए पकाना है जब यह दो मिनट के लिए पक जाए तो इसमें साबुदाना एड करना है और साबुदाने को आड करके अच्छे से मिक्स करके इसको जस 5-10 मिनट के लिए पकाना है तो इसको अच्छे से कवर कर दें और गैस का जो फ्लेम है वो लो कर दें और इसको 10 मिनट के लिए पकलें इस बिश्च में आप इसको एक बार ओपन करके देख लें कि यह ठीक से पकरे है कि नहीं और कहीं नीचे लग तो नहीं रही है और बस यह बन के त्यार है साबुदाने की खिचरी इस तरह से आप बनाएंगे तो जटपट से बन जाएगे आपकी साबुदाने की खिचरी आप इसमें आड़ कर सकते हैं लेमन जूस क्योंकि गैस जब आण रहेगा और लेमन जूस आड़ करेंगे तो वह थोड़ी सी टेस्ट उसकी कडवी आई लेमन आड़ करते हैं और फिर इसको गानिश कर लें कोरियंडर लिफ से चीली से तो यह बन के त्यार है थैंक यू फ्र